नमस्कार किसान भाइयों, आज हम अपने खुद के ही खेत पर जो है ग्लाइफोसेट, जिसका वैज्ञानिक व्यापारिक नाम है roundup, बाज़ार में जो है ये roundup के नाम से बिकता है और यह एक जो है non selective and systemic herbicide होता है, यानी खेत में किसी भी प्रकार का खरपतवार हो, मतलब कोई भी हो, पौधा हो, चाहे किसी भी प्रकार की अगर वनस्पति है, चाहे वो फसल का पौधा हो, चाहे खरपतवार का पौधा हो, किसी भी प्रकार की वनस्पति हो, ये जो हर्बिसाइड है सभी को मार देता है। और इसकी जो अवशेष होते हैं, यानी जो टॉक्सिक इफ़ेक्ट होता है, वो ज़्यादा दिन तक नहीं रहता है। वही 20 से 25 दिन के बाद में जो है भूमि पर इसका प्रभाव बिल्कुल ना के बराबर देखने को मिलता है। जबकि वहीं पर जो सेलेक्टिव हर्बिसाइड होते हैं, जैसे एट्राजिन, सिमाजिन, इनके जो अवशेष होते हैं, जो टॉक्सिक इफ़ेक्ट होता है, वो एक से दो वर्ष तक बना रहता है। तो roundup का यूज़ किसान इसीलिए करता है कि भाई किसी प्रकार की वनस्पति है वो नहीं मरी, खेत में ज़्यादा खरपतवार हैं और आगे जब फसल बोई जाएगी तो उनमें ये समस्या उत्पन्न करेंगे, तो उनको मारने के लिए सबसे इजी और सबसे बढ़िया जो हर्बिसाइड वो roundup यानी ग्लाइफोसेट होता है। तो ये हमारा लगभग एक बीघे का प्लाट है, इसमें हम डेढ़ टंकी का स्प्रे करेंगे, ठीक है ना। अब हम हम लोग आ चुके हैं अपने एक दूसरे खेत पर और इन खेतों में क्या है कि राई की फसल की बुवाई की जाएगी, तो उससे पहले जो खरपतवार हैं उनको मारने का प्लान हम लोग यहाँ पे आज roundup का यूज़ कर रहे हैं। ये लगभग डेढ़ बीघा का खेत है और राई की यहाँ पे जो है खेती की जाएगी आने वाले समय में, तो यहाँ पर भी roundup का यूज़ कर रहे हैं।